चक्कू ला करके मेरे ओठ के पास छुआ दिए सुंदरी पांडे मेरे आँख में मरचा भर दिए मेरा बाल काट दिए। इधर हमको मारी है पाइप से पूरा।
अरे बाप रे, पूरा बहुत बड़ा जख्म है जी।
इधर मारी है पूरा पूरा इधर तेल रिफाइन गरम करके तेल फेंक के पिला दी है।
रिफाइन,
हाँ कान ये मेरा काट दिए।
टॉयलेट और बाथरूम ये सब खिलाया पिलाया जाता था, कितनी सच्चाई है इसमें?
हाँ। सब पूरा सच्चाई है सुंदरी खिलाई है हमें। और इसी सब सदमे में पापा को हार्ट अटैक आया पापा का डेथ हो गया।
कपड़े के बिना भी आपको रखा जाता था,
हाँ हाँ सुंदरी मेरा कपड़ा उतार देती थी। केबल का तार ऐंठ के रखी रहती थी उसे चार पाँच दोहरा करके।
बिजली वाला जो तार है
हाँ जो काला काला वाला रहता है उसको ऐंठ के रखी रहती थी। बिन कपड़े भी मारती थी हमें उतरवा के।
और का नंगे भी काम कराता था। दूसरे के छत पर से दूसरे कमरे में डाकर हमारी लड़की चापा से पानी भरती थी और नंगे इतना नीचे मूड़ी ऊपर टांग उसका आदमी करता था, अपने बहन से मरवाता था।
मतलब उल्टा टांग करके तब मारता था लोग बिना कपड़े के।
हाँ, बिना कपड़े के।
कितनी प्यारी सी तस्वीर है अंजू की, लेकिन जस्ट जब स्टेशन पे मिली थी अंजू, ये तब की तस्वीर है। अभी हमारे साथ बनारस की यह वही अंजू है जिसने 7 साल पहले लव मैरिज किया था और लव मैरिज का परिणाम देखिए कि इनके ससुराल वालों ने इनको इस कदर टॉर्चर किया दहेज के लिए कि इनको जो है कि शरीर में जान ही नहीं बचा है। इनका शरीर समझिए कि एक जिंदा लाश बन चुका है। ये समझिए तो अपने भाई को एक लवारिस लाश की तरह स्टेशन पे मिली थी और इनके भाई को जिस अवस्था में मिली थी, इनके भाई ने इनको पहचानने से इनकार कर दिया था कि शायद तुम मेरी बहन नहीं हो, लेकिन इसने पहचाना कि आप मेरे भाई हैं, तो शायद इनके भाई ने पहचाना कि हाँ आप मेरी बहन है, तो इनको घर लेकर के आए। अब बाकी बारीकियों से anju pandey से बात करेंगे कि कैसे प्यार की शुरुआत हुई थी और किस कदर इनको टॉर्चर किया गया था। अंजू, संजय से कब मुलाकात हुई थी और कैसे मुलाकात हुई थी आपकी?
रिलेशन में।
रिलेशन कहीं शादी वगैरह कैसी?
वो मेरे भाई का भा साला ही लगता है।
आपके भाई का शाले लगता है, तो उसी से संपर्क हुआ था आपका, तो वो आपको प्यार के जाल में फंसाया होगा।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो प्यार के जाल में कितने दिनों तक आप दूसरे एक दूसरे से बात करते थे?
बस छः महीना ज़्यादा नहीं छः।
मतलब मात्र 6 महीने में विश्वास हो गया आपको?
हाँ छः महीने में शादी भी कर लिए थे।
6 महीने में शादी विवाह भी हो गया। घर की मम्मी पापा से नहीं पूछे कि पापा हमको शादी करना है, मम्मी हमको शादी करना है?
नहीं हम किसी से नहीं पूछा।
किसी से नहीं पूछे, आपने अपना फैसला खुद ले लिया।
हम्म।
अच्छा, शादी करके जब ससुराल गई तो कैसे शादी हुआ था? मतलब मंदिर में हुआ था, कोर्ट में हुआ था?
नहीं मंदिर नहीं कोर्ट मैरिज।
कोर्ट मैरिज हुआ था।
हम्म।
तो कोर्ट मैरिज शादी हुआ था तो आपके फैमिली से कोई आया था?
मेरे फैमिली से तो कोई नहीं था उसके फैमिली से सब थे।
तो आपने नहीं सोचा कि जिस माँ ने जन्म दिया मम्मी को एक बार बुला लेते हैं, पापा को बुला लेते हैं, छोटे भाई को बुला लेते हैं?
नहीं वो सब पहले कागज़ वागज बनवा लिए पक्का जो कोर्ट मैरिज का था कागज़ मिल गया तब मम्मी लोग को बुलाए।
अच्छा, मतलब कोर्ट में शादी हुआ था। अब ये बताइए, शादी करके जब ससुराल गई तो आपकी सासू माँ ने अच्छे से स्वागत किया होगा, ननद ने सबको अच्छे से?
हाँ छः महीना तक बस।
6 महीना तक, मतलब 6 महीना प्यार दुलार दिया, और 6 महीना के बाद किस कदर आपको टॉर्चर किया जाता था, कैसे, कितना दहेज मांगते थे लोग?
हाँ। हाँ। दह, दहेज के लिए। चार लाख रुपया कहते थे कि कहीं ज़मीन मेरे नाम में लिखवाओ।
मतलब या तो 4 लाख रुपया दो और नहीं तो जमीन नाम, जमीन भी और 4 लाख रुपया भी।
हाँ। हाँ हाँ।
तब मिल जाएंगे। तुम
तो आपके घर में था पैसा उतना? आपके मायके में, आपके मम्मी पापा के पास?
नहीं, नहीं था, नहीं।
किसी के पास नहीं था। अच्छा ये बताइए, दिन में कितना टाइम आप भोजन करती थी?
हमें पूरा खाना कभी मिला ही नहीं, क्या जाने खाना।
आज तक कभी मतलब फुल टाइम खाना नहीं खाए?
भर पेट कभी खाना नहीं मिला, ना बासी ना ताज़ा, कभी नहीं।
ताजा खाना नहीं मिल रहा कहीं से।
तो बनाने जाती होंगी ना खाना आप?
नहीं, हम नहीं बनाते थे, वही सब बनाते थे। अब बकिया हर काम सब करें हम।
मतलब खाना वो बनाती थी और खाने के लिए भी आपको नहीं देती थी,
नहीं नहीं,
अब बाकी सब करने
तो कैसे मतलब भोजन कैसे करती थी, गुजारा कैसे होता था?
हम जूट काट जो बचता था वो खाते थे, बनारे पे का
मतलब खाना खाने के बाद जो जूठा बच जाता था वही आप खाती थी।
वही खाते थे।
आप अपने पति को नहीं समझाती थी कि इतना गलत हमारे साथ हो रहा है?
वो देखता था आँख के सामने।
आपके पति भी उस साजिश में शामिल थे,
हाँ, वो खा के हट जाता था, कभी पूछता नहीं था खाना खाए कि नहीं खाए।
मतलब उसको कोई मतलब नहीं था।
नहीं।
कितने बच्चे हैं आपके?
दो।
दो बच्चे हैं। दोनों बच्चे कहाँ हैं?
उसी सबके पास, बच्चे को भी सब अपने पास रख लिए हैं।
मतलब बच्चे का माइंड अपने तरफ कर लिया है लोग,
हम्म, मम्मी नहीं कहते हैं सब।
आपसे बच्चों को कोई मतलब नहीं रहता।
मम्मी कहते नहीं हैं हमको।
मतलब उन लोगों ने सिखा पढ़ा दिया कि मम्मी से बात मत करना।
हाँ हाँ।
अभी आप कैसे वहां से निकली थी?
हम जब सुने कि अब सब मेरे को तेजाब फेंकने वाले हैं और जो दीपक पांडे मेरे साथ गलत करने की कोशिश की, मेरा साड़ी खोल दिया था, तो हम डिवाइन सैनिक पब्लिक स्कूल है उसके पीछे छत के पीछे है, उसी ऊपर से कूद के भागे कि सब तेजाब फेंक देंगे अब।
तो तेजाब के बारे में आपको कैसे पता चला कि तेजाब,
तो हम सुन लिए थे ना, सब बोले बहुत।
मतलब आपस में प्लान कर रहा था,
हाँ, सब बहुत मारे, बहुत पीटा, बस लास्ट इसके मुँह में तेजाब फेंक दिया जाए।
मतलब तेजाब फेंक के जला दे पूरा शरीर को।
हाँ हाँ हाँ।
अच्छा, आ, आपको दागा भी जाता था, मारा भी, कैसे मारते थे लोग?
चक्कू ला करके मेरे ओठ के पास छुआ दिए सुंदरी पांडे, मेरे आँख में मरचा भर दिए, मेरा बाल काट दिए, इधर हमको मारी है पाइप से पूरा,
अरे बाप रे, पूरा बहुत बड़ा जख्म है जी,
इधर मारी है पूरा, कोई कोई अंग बाकी नहीं है, सब जग।
मतलब पूरे बॉडी में जख्म है।
हाँ, अब इधर तेल रिफाइन गरम करके तेल फेंक दिए, पिला दिए।
सीने में फेंक दी
रिफाइन
हाँ, कान ये मेरा काट दिए।
कान भी काट दी थी।
हाँ,
तो इतना दुश्मनी, इतना दर्दनाक स्थिति आपके साथ, ऐसा क्यों?
दहेज के लिए।
उस घर में आप इकलौती बहू थी और कोई बहू नहीं थी?
हाँ। नहीं।
तो उस घर में कौन, मतलब मालिक कौन था? आपके पति, आपके ससुर, आपकी सास?
मेरी ननद सुंदरी।
वो मालिक है घर की, सास ससुर को कोई लेना देना नहीं, मतलब जो सुंदरी कहेगी वही होगा,
हाँ। कोई तो नहीं रहना। हाँ, जो कहेगी सुंदरी वही होगा।
वही टॉर्चर करती थी।
खुशबू सुंदरी जो है ना दो, वही सबका कहना पे होता सब।
अच्छा, टॉयलेट और बाथरूम ये सब खिलाया पिलाया जाता था, कितनी सच्चाई है इसमें?
हाँ, सब पूरा सच्चाई है, सुंदरी खिलाई है हमें।
मतलब आ, आपको पता नहीं चल, धोखे से,
धोखे से नहीं, जानते वक्त सब उठवा।
जबरदस्ती?
हाँ, ये नहीं करोगे तो तुम तुम्हारे साथ ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, इसे डर के मारे हम खा ले। भाई को हमेशा धमकी देती थी कि भाई को मरवा देंगे, कटवा देंगे।
आपके भाई इकलौते हैं, मतलब भाई को बचाने के लिए आपने इतना कष्ट उठाया है।
हाँ। हाँ हाँ, कि मेरा भाई भी बनारस में ही रहता है, कुछ करे ना मैं भी भाई से।
अंजू, आपको पता है पहले आप जितने खूबसूरत दिखती थी आज उतना नहीं दिखती है, बॉडी पूरा बर्बाद हो चुका है।
नहीं। हाँ।
आपकी दोस्त शायद देखें, आपके घर के लोग देखें तो आपको पहचान पाएंगे अभी?
नहीं। तो मेरी माँ नहीं पहचान पाई तो हम दूसरे को क्या कहें।
आपको अफसोस होता है? आपके भाई भी तो नहीं पहचान पाए।
हाँ।
तो संजय, जो संजय था 7 सालों तक रहा, कभी प्यार से बात नहीं किया? शुरू में 6 महीने के बाद कभी?
नहीं।
कभी आज तक नहीं? कमाने नहीं जाता था वो, घर पे ही रहता था?
नहीं। कभी कदार जाता था, फिर नहीं जाता था।
अच्छा, अंजू कैसे घर से भाग करके कहाँ आई थी आप?
हम मड़ुआडीह गए कूद के, फिर ट्रेन में बैठ के सीधे सायागंज गए, तो सायागंज जाके भाई को फ़ोन, सैदाबाद गए तो भाई को फ़ोन किया तो भाई आए लेने के लिए।
तो मतलब घर से कैसे भागी थी, कूद करके घर से निकल के?
हाँ हाँ।
तो इसके पहले आप भागने का प्रयास की थी?
हाँ किए थे, पकड़ा पकड़ा गया।
तो पकड़ते थे तो मारते होंगे।
हाँ।
अच्छा, पड़ोसी जो अगल बगल के थे वो आपको बचाने नहीं आते?
नहीं।
कोई नहीं?
सब डरती थी ना, वो बहुत नंगीन सब थी, सब डरती रहती थी।
आपकी सासू, आपकी ननद सब?
हाँ, बहुत दुष्ट है सब।
हम्म, मतलब जो वो लोग बोलती थी अगल बगल, इसलिए डरता था लोग।
हाँ।
पूरा पूरा लहतारा
अच्छा, अ, कपड़ा उपड़ा नया हो, शादी विवाह चाहे कोई त्योहार आता था तो खरीद,
कुछ नहीं, कुछ नहीं जानते सबका।
पितरी पहनी देखी
चाय वगैरह पीती थी ना?
चाय कुछ नहीं मिलता था, हम चाय पत्ती को गार गार के पीते थे।
बर्तन माचिस
सुबह क्या नाश्ता होता, क्या चाय, कुछ नहीं जाने, बस दिन भर काम ही करें।
मतलब एक नौकरानी की तरह आपको रखा जाता था।
नौकरानी को भी इंसान पिएगा तो कहेगा लो तुम भी एक कप चाय पी लो, लेकिन वो सब तो हमको कुछ भी नहीं देती थी।
मतलब चाय तक कितना साल हो गया होगा अच्छे से चाय पिए
स-, सात साल अपने घर आए तो सब चीज़ से मन भर गया।
यहाँ पे?
हाँ।
और वहां पे एक युग समय हो गया था कि।
हाँ, कि बास, बासी मांगे तो बासी में।
अच्छा अंजू, दिल से बताना, आपको अफसोस है अपनी गलती?
हाँ पूरा है।
बहुत लड़कियां अभी भी भाग जाती है, मम्मी पापा का इज्जत नहीं समझ।
हाँ हाँ हाँ, लेकिन अब समझना चाहिए, अपने मम्मी पापा के खिलाफ कभी नहीं जाए।
आपके बाल को कौन काटा है?
सुंदरी।
वही काटी है?
हाँ, मेन सुंदरी है।
अरे तो वो भी तो एक महिला है, वो भी तो किसी के घर की बहू बेटी बनेगी चाहे है, शादी हो चुका है
बन गई है। हाँ, अपना भी ससुराल छोड़ दी है।
तो वो भी तो किसी के घर की बहू है ना, तो वो उसके साथ कोई गलत करेगा तो उसको बर्दाश्त होगा, आपके साथ क्यों करती थी वो?
पता नहीं।
अच्छा, दहेज कौन मांगता था आपसे?
पूरा परिवार मांगता था।
अच्छा, ननद आपकी यहीं पर रहती थी, उसको ससुराल से मतलब नहीं है?
हाँ, अपना ससुराल छोड़ के आ गई है, उसका भी बाप महतारी छुड़वा दी है।
अरे सलत, मतलब ससुराल को बर्बाद कर दी, अब अपने मायके को बर्बाद कर रही है।
हाँ, बस चार महीना बस रह के आई है शादी बाद।
और लड़कियों के लिए क्या कहिएगा जब मम्मी पापा को ठुकरा देते हैं, बर्बाद करके चले जाते हैं?
वो तो यही कहेंगे कभी भी मम्मी पापा का बात सुन कर चले, अपने मन से कभी न करे।
मम्मी पापा दुख थोड़ा सा गरीब परिवार में ही किए रहते लेकिन सुखी रहती है, कम से कम हमेशा आना जाना रहता ना।
हाँ हाँ, बात तो होता फोन से। हाँ।
आपके मायके से भाई कभी गए थे आपसे मिलने?
भाई तो भाई मेरा उस वक्त बहुत छोटा था, आज इतना उस टाइम इतना बड़ा रहता ना तो इत, मेरा इतना बुरा गति नहीं होता।
मतलब अगर भाई इस समय उतना बड़े रहते तो।
हाँ।
हाँ, छोटा पापा
पापा आपके कहाँ हैं?
पापा का मेरा डेट हो गया।
गए थे।
पापा मेरे गए थे माफ़ी मांगे वहाँ पर।
हाँ,
मेरा एक बेटा हुआ तो पापा गए कि सुंदरी माफ़ कर दो, अब सब लोग एक हो जाया जाए। पापा को बेइज्जत करके भगा दी और इसी सब सदमे में पापा को हार्ट अटैक आया, पापा का डेट हो गया।
मतलब पापा भी चले गए।
हाँ।
तो आपकी गलतियों की वजह से ही नहीं पापा गए, शायद अभी आप ये गलती नहीं की पापा आपके साथ रहते।
हाँ। हाँ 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 हाँ।
अच्छा आ, बाबू एक बात बताओ, अभी भी पूरा अफसोस है आपको कि हाँ मैंने बहुत गलती की?
हाँ पूरा है।
अभी यहाँ पे अच्छे से मम्मी पापा खाना पीना, ससुराल में कितने लोगों के ऊपर आपने केस किया है मुकदमा?
हाँ हाँ। मेरा भाई हम हम सबके ऊपर किए हैं।
कौन कौन है, नाम आपको याद है? बताइए।
हाँ, खुशबू पांडे, सुंदरी पांडे।
तो ये खुशबू पांडे कौन है आपकी?
मेरी ननद है, सब सबसे बड़ी ननद है ये।
हाँ, सुंदरी,
फिर सुंदरी है खुशबू पांडे, फिर प्रियंका पांडे, फिर मेरी सास उषा पांडे।
मतलब तीन ननद है, एक सास है और आपके पति है, ससुर, मतलब सबको आपने मुकदमा किया, कोई छुड़ाने नहीं आता था।
हाँ हाँ। हाँ, संजय। ससुर भी है। हाँ। नहीं।
अच्छा, कपड़े के बिना भी आपको रखा जाता था,
हाँ हाँ, सुंदरी मेरा कपड़ा उतार देती थी। केबल का तार हाथ से तो कभी मारती नहीं थी, केबल का तार ऐंठ के रखी रहती थी उसे चार पांच दोहरा करके।
मतलब वो आ, अपना बिजली वाला जो तार है,
हाँ, जो काला काला वाला रहता है उसको ऐंठ के रखी रहती थी, बिन कपड़े भी मारती थी हमें उतरवा के। और
और वहां पे आपको कोई बचाने नहीं आता,
कोई नहीं आता था बचाने,
रोने के अलावा कुछ नहीं।
कुछ नहीं दिखता था।
बाल्टी से सब कपार पकार।
और मेरा आदमी दिखता था सामने बैठ के।
तो पूछा नहीं कि तुमसे इतना प्यार किए, घर से भाग के शादी की,
तो और इस- अगर मुंह खोले तो और सब मारने लगे ना हमें।
मतलब चुपचाप पिटाना है, कुछ मुंह नहीं खोलना है।
हाँ, बस पिटाना है, सब रो सब रोने में ना दे कि कोई सुन के आया ना पाए।
हम्म, इतना कुछ हुआ है आपके साथ।
हाँ।
आ, अंजू की माँ हमारे साथ है। कितने बच्चे हैं आपके?
तीन बच्चे हैं,
अंजू आपकी बड़ी बेटी है।
बड़ी बेटी है।
बड़ी बेटी जब घर से गई बिना बताए तो आपको पता चला कि मेरी बेटी घर छोड़ के चली गई,
जब संझा हुआ, भाई पढ़ाई करने गई थी, अब संझा हुआ तो मेरी बेटी कहाँ गई, खोजाई चालू की है, पता किए, दरिया हुआ तो पता चला कि हाँ इस लड़के संजय पांडे के साथ चली गई है।
मतलब आपको संजय के बारे में पहले से पता था,
नहीं, पहले से नहीं पता था,
तो कैसे पता चला कि संजय के साथ ही ही गई है?
इसलिए कि आदमी दरियाफ्त किया कि इस लड़का के साथ रिश्तेदारी की बात है ना, रिश्तेदारी से हमारी बहन की बहू खबर मिला,
कुछ लोग से कानों कान खबर मिला, सुना, सुनने को मिला, तब हम लोग को पता लगा
कि हाँ संजय नाम के लड़के के साथ
हम लड़के
संजय नाम के लड़का से
भाग।
हाँ हम लोग दरियाफ्त किए कहाँ गई कहाँ नहीं, किस लड़का के साथ गए।
भागी हैं। हम लोग तो एक दिन एफ I R लिखवाते कि लापता लिखवाते हैं,
हाँ,
हाँ
तो लापता लिखवाते तो नहीं पता चला। फिर कुछ दिन बाद हमको पता लगा कि ऐसे फलाना फलाना।
तो माता जी आपने अपनी बेटी को वापस लाने का कोशिश नहीं किया?
बहुत किया भैया, बहुत महीना दो महीना नाराज थे, गुस्सा में थे, रह गए। फिर हमको माया लगा कि हमारी लड़की हमको छोड़ के चली गई। तब उसके पापा रोए हुए देखे तो उसके पापा गए इसके घर ससुराल, ससुर ससुराल का गए सुंदरी एक किलो मीठा लेकर गए थे। कहे सुंदरी जो हुआ तो हुआ, अब माफ कर दो बेटा, अब से हम लोग एक हो जाए, सब कोई मिल मिल जाए, माफी मांगने कि हम हाँ अब मेरी बेटी से मिला दो सबको योग।
मतलब माफी मांगने गए थे, लेकिन वो सब नहीं समझा।
तो गाली कुत्ता से बात की सुंदरी, और उसकी बहन जो खुशबू थी वो अपने ससुराल में तो घर धंधा बसी है, सुंदरी घर धंधा अपने आदमी के अपने घर धंधा है, अपने घर पर रहती है नैहर में। और जो खुशबू पांडे है तो ससुराल में रहती है, वो आर्डर करके करवाती है। तो उस
मतलब खुशबू भी अपने ससुराल से सब ऑर्डर देती है।
हाँ, तब बात की रेड़ी तुकार हमारे आदमी के नाम लेकर फलनवा कैसे आए, भगाओ कुत्ता के भगाओ, इससे गाली कुत्ता से बात कर कर बे मीठा लेकर गए तो मीठा फेंक दी बेइज्जत साथ वो वहाँ से रो कर कलप कर घर पर आ गए। घर पर आ
अच्छा, इतना कुछ हुआ फिर भी वो लोग सुधरने का नाम नहीं लिए।
नहीं
आपकी बेटी इतना दिन से टॉर्चर सहती थी, आपको पता चला कि बेटी को कष्ट हो रहा है?
नहीं, हमको पता नहीं चला। मेरी मेरी बेटी के मोबाइल द्वारा कोई कनेक्ट नहीं था, कोई बात विचार नहीं था। हमने जाना कि लव मैरिज की है, प्रेम के शादी की है। हमारी देवरानी गई, हमारी सास गई, हमारे देवर गए, सबको कोई कोई से मिलने नहीं दिया। तो हमने सोचा प्यार मोहब्बत की है भाई, अच्छे से हमारी लड़की होगी।
हम्म।
हमने कुछ ऐसा कुछ नहीं किया, घर में आकर बैठ गए।
7 साल में कितनी बार फोन पे बात हुआ?
एक बार भी नहीं हुआ था।
तो आपको आपकी एक माँ है, आपका माँ का फर्ज निभा सकती है ना कि बेटी से बात करे, दुख में है सुख में है, वो गलती कर दी इसका मतलब आप भी गलती करिएगा।
तो हम हम नहीं कर पाए। हम सोचे हमारी लड़की सुख से होगी, प्रेम से होगी, हमने यही सोचा।
अच्छा, इतना
हमारी लड़की से कोई मोबाइल द्वारा कोई कनेक्ट नहीं था कि हमारी लड़की बता सके कि हम कर सकें।
इधर आइए। हम्म।
हमें ऐसा कोई बात खबर नहीं मिला।
अच्छा माता जी, 2-3 बच्चे हैं आपके और बच्चे ठीक हैं, अंजू ने गलती किया और लड़कियां भी गलती करती, तो उन लड़कियों के लिए क्या संदेश दीजिए? अंजू तो एक उदाहरण बन गई है समाज में।
नहीं, ऐसा कभी न करे, लव मैरिज कभी न करे कि वो भी लड़की के ऐसा गति हो।
कैसे टॉर्चर करते थे लोग? मतलब सुने बड़ा गलत तरीके से मारता था।
टॉर्चर यही मारता मारता था, यही दहेज कारण कि तुम जो आ, चार लाख रुपया अपने माँ से मांगो और ज़मीन मांगो। ज़मीन
अच्छा, बिजली का तार से
तार से, तार केबल तार नहीं होता है, उसको वाइट कर आ, नंगे, एकदम नंगे, आ, का नंगे भी काम कराता था, पानी भी भरवाता था दूसरे के छत पर से, दूसरे कमरे में डाकर हमारी लड़की चापा से पानी भरती थी और नंगे कि आनी उसको आसानी रहे मारने में। हाँ
मतलब झुक के चलेगी, वो हाथ से नहीं उठाती, दोनों दोनों हाथ से टांग के ले जाती।
हाँ, कड़ी निकाल दी थी, कड़ी, हाँ ऐसे लेकर आती थी, पेट पर ऐसे रख कर पानी भर कर।
शरीर में आप एक माँ है, बहुत जगह जख्म है, कितने जख्म होंगे लगभग?
बहुत जख्म भी आप पेट पर कूद कूद के मारी है, पेट पर कूद कूद के मारी। हमारी anju pandey हमसे बता रही है पूरा बात,
मतलब अंजू ने आपको सब बताया है, जो मीडिया में नहीं बता सकती वो भी आपको बताया।
सब बताया, वो बताई। कितना बात तो सच्चाई, कितना बात भूल जा रही है कि वो बता नहीं सकती है।
ये खिलाने पिलाने वाला क्या क्या खाती थी संजू?
कुछ नहीं खाती थी, कह रही थी मम्मी हम ताज़ा बासी मांगे तो भी नहीं देती थी, ताज़ा सड़ा हुआ मांगे तो भी नहीं देती थी। चाहे चाय पीने के नशा रहे तो जब हम बर्तन मांजने चले तो वो चाय पत्ती जो रहता था उसको हम गार के डालते थे ताकि चाय के स्वाद हमको मिल सके।
मतलब जो जूठा छान के चाय छन्नी फेंकते
आज जो हाँ हाँ और जो जूठा था वो लड़की पनारे के जूठा लेकर खाती थी। बगल में लतारे में मिस्त्री मजूरा जो लगे रहते थे, देखिए कुछ बात भुला रही है, जो मिस्त्री मजूरा लगे थे उससे इशारा से खाना मांगती थी कि हमको खाना, तो हमारी लड़की धोती नीचे लटका कर अब मिस्त्री बांध के खाना देता था। ये सब खाकर हमारी लड़की गुजारी है।
मतलब बहुत कष्ट उठाए,
बहुत कष्ट हुआ है। इतना नीचे मूड़ी ऊपर टांग उसका आदमी करता था, अपने बहन से मरवाता था।
मतलब उल्टा टांग करके तब मारता था लोग बिना कपड़े के, और रोने के अलावा कुछ करने,
हाँ, बिना कपड़े के, कुछ नहीं, रोने नहीं देते थे कि रो मत, नहीं और इसे मारेंगे। लड़के के हाँ हर तरह से डरवा के रखा था।
मतलब मुंह भी बांध देता होगा। पड़ोसी लोग नहीं मदद करते थे?
परसों पड़ोसी खुद डराते थे कि हम बोलेंगे तो हम फंस जाएंगे। उसमें की लड़की थी ना कि अपना ब्लाउज फाड़ कर आपको फंसा देगी।
मतलब जो अंजू की ननद है, मतलब खुद गलती करके फंसाने के लिए।
नाना सुंदरी पांडे, खुशबू पांडे, हाँ एक कुंवारी ननद है प्रियंका पांडे, वो भी गलत ऐसा करती थी।
कितने लोग जेल गए हैं अभी?
अभी जेल में को, कोई नहीं गया है, हम तो देखे नहीं, लेकिन समझ में आ रहा है कि दो लोग गए हैं।
कोई नहीं गया, हमको नहीं,
आ, विशाल हमारे साथ है।
हमें नहीं पता, हम देखे नहीं।
विशाल थोड़ा सीधा होइए। बड़े छोटे भाई यहाँ,
हाँ
बड़े हाँ हाँ
अंजू आपसे बड़ी है,
हाँ हाँ
सबसे बड़े
तो अंजू जब ये गलती की तो आप शायद छोटे होंगे उस समय।
हाँ, बहुत छोटे।
बिल्कुल छोटे थे तब ना नहीं
चलिए, आप बहुत छोटे थे। अब ये बताइए कैसे आपकी बहन से मुलाकात हुआ आपको?
ये स्टेशन पर जाकर हमको किसी अन्य अन्य मोबाइल से लेकर किसी को कॉल की, तब मुझे पता चला कि ऐसे ऐसे इसके साथ हुआ है।
मतलब आपकी बहन ने स्टेशन से आपको फ़ोन किया, आप वहाँ पे गए, आपने पहचान लिया?
हाँ। हम्म। हम नहीं पहचाने, वो हमको पहचाने।
उससे मेरे पे ओ आवाज दी।
मतलब आप उनको नहीं पहचान पाए, मतलब ऐसा क्यों लगा कि आप नहीं पहचान पाए?
नहीं, ऐसा शकल एकदम। अब ये जिसका बाल कंबल तक इतना था हमारे सामने,
अरे एकदम हमारी लड़की बुरी
हम्म।
और आज उसके सामने देख रहे हैं छोटे छोटे कटे कटे बाल, तो कैसे पहचानेंगे?
बाहर एकदम
और एकदम काला चेहरे, कटा फटा सब, कोई बिना कपड़ा के नहीं।
बाल, चेहरा का नक्शा सब बिगाड़।
हमारी बहन तो यहाँ से इतने पहनने इतने उड़ने वाली, अब एक ब्लाउज एक साया में देखेगा कौन पहचानेगा उसको?
तो हम कैसे कैसे
अच्छा, स्टेशन पे शरीर पे अंग वस्त्र नहीं था, ब्लाउज,
कोई कपड़ा नहीं, कोई वस्त्र नहीं, केवल ब्लाउज पेटीकोट
कपड़ा लेकर गए थे पहनाने,
पेटीकोट, बाकी पूरा शरीर वैसे खुला था।
ओपन। हाँ,
तो आप गए तो कैसे उनको लेके आए?
गए तो हम कपड़ा लेकर यहाँ से गए थे, क्योंकि वो हमको पहले ही बता दी कपड़ा लेकर आना भाई, हम ऐसे ऐसे हैं। तो
आपको थोड़ा सा भी सदमा नहीं लगा कि अचानक मेरी बहन का फोन आया?
नहीं, सद सदमा के अब हम क्या करेंगे, अब फोन आया तो
मतलब अचानक फोन आया तो आपको नहीं समझ आखिर ऐसा कैसे होगा कि मेरी बहन,
हाँ तो बताए तभी तो घबरा कर एक बैग हम गए, रातों रात गए
घबरा गए तभी ना घबरा गए, सबके घबरा गए।
कौन सा सर, जंक्शन सैदाबाद, वहाँ पे मुलाकात हुई।
सैदाबाद। हम्म, वहाँ पे मुलाकात हुआ।
तो वहाँ पे जिस स्थिति में थी, क्या लगता था कि आसानी से चल फिर पाएंगी, शरीर पे इतना जख्म?
नहीं तो तुरंत फोर व्हीलर कर कर गए थे ताकि वापस लेकर तुरंत रिटर्न आएंगे।
आपके अंदर, माँ पापा के अंदर किसी का नाराजगी नहीं था बहन को लेकर?
नहीं, किसी बहन करके इतना दुख कोई देखेगा तो सोचेगा तो छोड़ेगा वो, कितनों कितनों भी हाथ काट दे, कितनों कुछ कर दे, लेकिन कोई अपना खून छोड़ता नहीं है।
ये हालत में
अच्छा, और प्यार मोहब्बत बहुत लोग करते हैं, क्या संदेश दीजिएगा?
हमको सब करे, कोई न्याय नहीं है, गलत नहीं है, लेकिन अपनी माँ और बाप से पूछ कर ताज कर तब घर से कदम निकाले तो ज़्यादा बेस्ट है।
शायद उसी की गलती भुगतना पड़ रहा है।
उसी हाँ हाँ।
प्रशासन कितने लोगों को गिरफ्तार किया, क्या कार्रवाई चल रही है?
हमको तो नहीं लग रहा है अभी कोई गिरफ्तार हुआ है, क्योंकि ऐसा ऐसा धारा लगा है, कोई कोई ऐसा जोरदार धारा नहीं जो इससे सज़ा मिल पाए।
देखिए, हमारे साथ अंजू के परिवार वाले थे, बहुत सारी कहानियाँ हुई और कहानियों ने जो है कि पूरी तरीके से बर्बाद करके रख दिया इस परिवार को। चलिए कुछ तस्वीरें आपको दिखाते हैं। ये तस्वीरें काफ़ी पहले की है, जब शादी नहीं हुई थी। अपने किसी दोस्त के साथ अंजू जो है कि बनारस के घाटों को घूम रही है, काफ़ी खूबसूरत। इसमें जो है कि दाहिने साइड, बाएं साइड देखेंगे तो अंजू है। अब इसमें देखेंगे तो अंजू की एक और शादी से पहले की तस्वीर दिखाते हैं। कितनी प्यारी सी तस्वीर है अंजू की, इसमें कितनी प्यारी लग रही है, काफ़ी खूबसूरत लग रही हैं। और ये देखिए एक और अंजू की प्यारी सी तस्वीर है, शायद आरती में गई होंगी तो वहाँ की ये प्यारी सी तस्वीर है। अब शादी के बाद की आपको तस्वीर दिखाते हैं। ये देखिए शादी के बाद की अंजू की तस्वीर है। ये जो तस्वीरें देख रहे हैं ये शादी के बाद की अंजू की और उनके जो पति है संजय, उनकी ये तस्वीर है। और एक उनके पति के साथ की ये तस्वीर है। इन सब फोटो में, तस्वीरों में काफ़ी खूबसूरत अंजू दिखाई दे रही हैं, लेकिन जस्ट जब स्टेशन पे मिली थी अंजू, ये तब की तस्वीर है। देखेंगे तो गले में गमछा मतलब कि इनको कवर किया गया है ताकि इनके बालों को छुपाया जा सके। इतनी भद्दी स्थिति में मिली थी कि शायद कोई पहचानने से इनका लोग समझेंगे कि कोई भिखारन है, कोई लवारिस है।
वही समझा वही समझा। ट्रेन में भी हमारी लड़की जब किसी से मोबाइल मांग कर फ़ोन कर रही थी तो लोग सोचा कि भिखारी हैं, कहीं हमारा फ़ोन वोन फेंक न दे। लेकिन लड़की जब बात करने लगी तो लोगों को समझ में आया कि लड़की पढ़ी लिखी है, अच्छे घराने की लड़की है। तब इसने अपना मोबाइल खुद दिया कि लो बेटी तुम बात करो। तब।
चलिए, तो ये हमारे साथ अंजू के परिवार वाले थे। बहुत सारे दर्द से अंजू गुजरी है और उसके दर्द के बाद जो है कि उनको भी वैसा ही दर्द मिलना चाहिए। सरकार, प्रशासन कानूनी कार्यवाही करे ताकि जो है कि अंजू को न्याय मिल सके।